उस वक्त नीताम मानी को भी अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ जब उन्हीं के मादान वान खेड़े में जंता हारदिक पांडिया को जम कर गालिया देने लगी हार्दिक पांडिया तक तो फिर भी सहनी ये था परन्तु जब नीता अम्मानी के पीछे से जनता उन्हीं के लिए यह अपमान जनक नारे लगाने लगी तब नीता अम्मानी को रहा नहीं गया और फिर वो तमासा खड़ा हुआ जानगा राब भी बहुंचक के रह जाएंगे जी हाँ दोस्तों सूतरों की माने तो रुहुत सर्मा को कप्तानी से हटाने को लेकर नीता अम्मानी और अकास अम्मानी से राय ली गई थी और दोनों ने रुहुत सर्मा से पूछे बगएर एक बार में रुहुत सर्मा को हटाने को लेकर हामी भर दी पर वो यह नहीं जानते थे कि रुहुत सर्मा लोगों के दिलों में राज करते हैं बले ही रूत सर्मा कुछ न बोले पर जनता मुंबे एडियन से जम कर बदला ले रही है अपमान जनक नारों की बीच नीता अमबानी मैदान से उठकर बाहर चली गई वैसे आपको ये नजारा कैसा लगा कॉमेंट जरूर कीजेगा तैंक्स रुवाचिंग